फाइरिंग करते ही 260 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये बुलेट एक्स्रीमली हाई टेंपरिचर्स पर बंदूग से बाहर निकली अगर मैं बुलेट प्रूब जैकेट की आउटर कवरिंग को हटा दूँ तो इसके अंदर हैं ये चार लियर्स सबसे पहले ये स्बीट के स्पीड कम हो जाएगी प्लस बुलेट का स्ट्रीम लाइन से कुछ इस तरह से डिफोर्म हो जाएगी इस तील से भी जठा मजबूर एक टायटली विउट फाइबर है बुलेट के contact में आने से ये इस तरीके से पीछे की और stretch हो जाएगा और इस बुलेट की kinetic energy को absorb करके पूरे surface पर distribute कर देगा इसको चीटते हुए बुलेट vertex layer से टकराएगी vertex layer और कुछ नहीं बस इस aramid fiber layer का ही updated version है जो की और ज्यादा tightly viewed रहता है आगे बढ़ते हुए high temperature बुलेट जब इस tight chemical bonds वाली polyethylene layer के contact में आएगी तो इस polyethylene का contacted part दिखल जाएगा और इस बुलेट को ऐसे जगड़ लेगा